हेलो फ्रेंड्स, आज हम Patanjali Yoga Sutra के samadhipada के दूसरे सूत्र के बारे में बात करेंगे। योगश्चित्त वृत्ति निरोधः। इस yoga sutra में Maharshi Patanjali ने yoga sutra की परिभाषा दी है, yoga sutra को डिफाइन किया है। तो Maharshi Patanjali कहते हैं कि योगः चित्त वृत्ति निरोधः, योग है चित्त की वृत्तियों का निरोध, यानी चित्त की वृत्तियों का रुक जाना ही योग है। अब हम समझेंगे कि चित्त क्या है और इसकी वृत्तियां क्या हैं और क्यों हम उनको रोकना चाहते हैं। तो चित्त के बारे में समझते हैं अब। तो चित्त हमारे अंतःकरण का एक पार्ट है जिसमें हमारा मन, बुद्धि और अहंकार होते हैं। अब हम समझते हैं कि ये चीज़ें क्या हैं। तो मन, मन क्या है कि मन या माइंड वो एस्पेक्ट है चित्त जो कि थॉट जनरेट करता है। जो भी इंफॉर्मेशन हमें पांच सेंसेस से मिलती है, कि जो भी हम देखते हैं, जो भी हम सुनते हैं, जो भी हम महसूस करते हैं, टेस्ट करते हैं, जो सेंसरी इंफॉर्मेशन हमें प्राप्त, प्राप्त होती है, हमारा माइंड उसे प्रोसेस करता है और थॉट्स जनरेट करता है और इन्हीं थॉट्स को संस्कारों के रूप में स्टोर करता है। तो माइंड का हमारा काम है थॉट्स को जनरेट करना और उनको हमारे चित्त में स्टोर करना। चित्त का दूसरा एस्पेक्ट है बुद्धि। बुद्धि के बेस पर ही हम लॉजिकल डिस्क्रिमिनेशन करते हैं चीज़ों में कि क्या हमारे लिए अच्छा है, क्या हमारे लिए बुरा है, क्या करने से हमारा फ़ायदा होगा, क्या करने से हमारा नुकसान होगा, कौन सी चीज़ हमारे लिए प्लीजेंट है, कौन सी चीज़ हमारे लिए पेनफुल होगी। तो ये जितना भी लॉजिकल डिस्क्रिमिनेशन होता है ये हमारे इंटेलेक्ट के थ्रू होता है। इंटेलेक्ट से ही हम डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा काम हमें करना चाहिए, कि कौन सा काम हमारे लिए अच्छा हो सकता है, या फिर कौन से काम हैं जो बुरे हैं जो हमें नहीं करने चाहिए। नाउ थर्ड एस्पेक्ट है हमारे चित्त का है, वो है अहंकार, ईगो। ये एस्पेक्ट हमारी आइडेंटिटी बताता है कि हम कौन हैं। जो हमारे अंदर एक अहम का भाव पैदा होता है कि मैं ये हूँ या फिर ये चीज़ें मेरी हैं, तो ये एस्पेक्ट कहलाता है ईगो। जनरली जब ईगो की बात आती है या अहंकार की बात आती है तो ऐसा लगता है कि कोई रावण की तरह आकर कहेगा कि मैं ही ब्रह्मा, मैं ही विष्णु, मैं ही महेश हूँ, तो उसे अहंकारी कहा जाएगा। या फिर किसी के पास बहुत ज़्यादा पावर है जिसका वो दुरुपयोग करता है तो लोगों को लगता है कि इसके अंदर अहंकार बढ़ गया है।
ये चीज़ें ठीक हैं, लेकिन ये यहीं तक लिमिटेड नहीं है। कोई भी चीज़ जहाँ पर ये लगता है कि बस ये मेरी है या ये फिर मैंने ही किया है, जो मैंने बात कही है वही बात सही है, जैसा मैंने कह दिया अब वैसा ही होना चाहिए, तो ये जितनी भी मैं से रिलेटेड चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें अहंकार का पार्ट हैं। आप, आपने देखा होगा कई बार कि लोग किसी पोजीशन पर होते हैं और रिटायर हो जाते हैं, रिटायरमेंट के बाद भी वो अपने घर के सामने लिखवाते हैं रिटायर्ड और उस पोजीशन का नाम। मतलब पोजीशन जा चुकी है लेकिन उनके मन से उस पोजीशन का भी जो अहंकार था या अपनापन था वो नहीं गया है। यही अहंकार है कि हर चीज़ में जो मैं की भावना है यही अहंकार है। तो चित्त में माइंड यानी मन, बुद्धि, इंटेलेक्ट और ईगो, अहंकार, ये तीन चीज़ें होती हैं। अब हम समझेंगे कि चित्त के गुण क्या हैं या फिर चित्त का स्वरूप क्या है। तो हमारा चित्त त्रिगुणात्मक होता है, इसमें तीन गुण हैं, सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण। और हर किसी में ये तीन गुण कम या ज़्यादा मात्रा में होते हैं। ऐसा कोई नहीं होता कि जिसमें ये कोई भी गुण बिल्कुल ज़ीरो हो जाए या बिल्कुल ख़त्म हो जाए, ऐसा नहीं होता है। और इन्हीं गुणों के बेस पर हमारे अंदर थॉट्स जनरेट होते हैं और उन्हीं से इंस्पायर होकर हम काम करते हैं। तो और इसको सिंपल ऐसे समझा जा सकता है कि हमारे चित्त में थॉट्स जनरेट होते हैं जिनके बेस पर हम अलग-अलग एक्टिविटीज़ करते हैं। क्योंकि यहाँ पे थॉट्स जनरेट होते हैं तो इसको ऐसे समझा जा सकता है कि चित्त हमारी एक ऐसी भूमि है जहाँ पर हमारे थॉट्स जनरेट होते हैं, थॉट्स पलते हैं और थॉट्स स्टोर होते हैं। और इन्हीं के बेस पे हम चित्त की भूमियों को पांच कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, जिसमें से पहली कैटेगरी है क्षिप्त। क्षिप्त वो कैटेगरी है या वो भूमि है जहां पर रजोगुण की अधिकता होती है, तमोगुण और सतोगुण ये बहुत कम मात्रा में होते हैं, जिसकी वजह से इंसान बहुत ही एम्बिशियस होता है, वो अलग-अलग चीज़ें प्राप्त करना चाहता है और उन्हीं के पीछे दौड़ता रहता है। उसका रिजल्ट ये होता है कि इंसान कंसंट्रेट नहीं कर पाता, फोकस नहीं कर पाता है, उसका मन यहाँ कभी दौड़ रहा है कभी वहाँ दौड़ रहा है। तो जब रजोगुण अधिक होता है, तमोगुण और सतोगुण कम होता है, तो ऐसी अवस्था को कहते हैं क्षिप्त अवस्था। दूसरी अवस्था होती है मूढ़ अवस्था। इसमें तमोगुण बहुत ज़्यादा होता है। तमोगुण ज़्यादा होने की वजह से इंसान आलसी हो जाता है, या तो वो सोता रहता है, या तो आलस में कुछ नहीं करता है, बस बैठा रहता है, या फालतू के काम किया करता है जिसका कोई उद्देश्य नहीं होता है, या फिर कुछ ऐसे काम करता है कि जिससे उसका भी नुकसान होता है या फिर दूसरे का नुकसान होता है। तो इस तरह के जो अवस्था है उसको मूढ़ अवस्था कहा गया है कि जब तमोगुण ज़्यादा है, रजोगुण और सतोगुण कम है, ऐसी अवस्था को मूढ़ अवस्था कहते हैं। जो अगली अवस्था आती है उसे कहते हैं हम विक्षिप्त अवस्था। विक्षिप्त अवस्था में थोड़ा सा सतोगुण बढ़ता है, थोड़ा सा रजोगुण बढ़ता है, जिसकी वजह से लोग अपने गोल सेट करते हैं, थोड़ी देर के लिए फोकस्ड भी रहते हैं, अच्छे काम भी करते हैं, लेकिन कुछ समय के बाद वो फिर भूल जाते हैं कि हमने इसको क्यों शुरू किया था और कहीं ना कहीं बीच में ही वो काम छोड़ देते हैं। तो जो एक थोड़े समय के लिए एक्साइटमेंट है, थोड़े समय के लिए अच्छा काम करना है और थोड़े समय के बाद डीमोटिवेट हो जाते हैं, फिर वापस सेम सेम स्टेट में पहुंच जाते हैं। तो जब इंसान ऐसी कैटेगरी में होता है तो उसे ही विक्षिप्त अवस्था कहा गया है। जो चौथी अवस्था है वो है एकाग्र। यहाँ पर सतोगुण ज़्यादा होता है, रजोगुण और तमोगुण कम होता है। तो इंसान अपने स्वरूप को पहचानने लगता है, वो एक अच्छे रास्ते पर आगे की तरफ बढ़ता है। तो क्योंकि सतोगुण ज़्यादा होता है तो रुझान स्पिरिचुअल साइड पर ज़्यादा होता है, वो योग के रास्ते पर आ जाता है और थॉट्स हमारे कम हो जाते हैं, फोकस हमारा बढ़ जाता है, पूरी तरह से एकाग्रता आ जाती है। तो जब सतोगुण ज़्यादा है, रजोगुण और तमोगुण कम है, इंसान पूरी तरह से एकाग्र है, इसी अवस्था को योग में संप्रज्ञात समाधि कहा गया है। और अगली अवस्था जो है वो है निरुद्ध अवस्था। और जहाँ पर संप्रज्ञात समाधि के बाद अगर कहीं पर कोई कमी दिखाई देती है या कहीं पर कोई दोष दिखाई देती है, किसी में लगता है कि ये बुराई है, तो जब इन चीज़ों से लोग ऊपर उठ जाते हैं, एक एक सिद्धत्व की तरफ पहुंचते हैं, तो ऐसी अवस्था को हम असंप्रज्ञात समाधि कहते हैं और योग का यही उद्देश्य है। तो अभी हमने समझा कि चित्त क्या है। अब अगला शब्द जो है Patanjali Yoga Sutra में है वो वृत्ति। वृत्तियों के बारे में आगे के सूत्रों में महर्षि Patanjali ने विस्तार से बात किया है। अभी यहाँ पर हम ऐसे समझ लेते हैं कि जिनसे भी इंस्पायर होकर हमारा मन इधर-उधर दौड़ता है वो सारी वृत्तियां हैं। कि जैसे अभी बैठकर आप पढ़ रहे हो, सडनली आपका मन खेलने के लिए करने लगा, या फिर कहीं घूमने जाने के लिए करने लगा, या सडनली किसी पे गुस्सा आ गया आपको, और या फिर सडनली आपको कोई बहुत अच्छा लगने लगा, आप पढ़ते पढ़ते किसी के बारे में कुछ सोचने लगे। तो जो इस तरह की माइंड की एक्टिविटीज़ हैं जहाँ पर मन यहाँ दौड़ता है वहाँ दौड़ता है, तो ये है हमारी वृत्तियाँ और इन्हीं को रोकना योग का उद्देश्य है। तो इसीलिए महर्षि Patanjali कहते हैं कि योग है चित्त की वृत्तियों को का रुक जाना, योगस चित्त वृत्ति निरोधा।